हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज हम बात करेंगे यानी कि जो ओप्पो का मोबाइल है, यानी कि Oppo_A54 Mobile है, उसमें आप इस टाइप से जो है कि फेस लॉक या फिर फिंगरप्रिंट या पिन, जो भी मतलब मोबाइल के यानी कि स्क्रीन के लॉक होते हैं, उनको हम किस टाइप से जो है कि ओप्पो के मोबाइल में सेट करते हैं। तो दोस्तों हमने काफ़ी बार जो है कि यानी कि रेडमी है, वीवो है, इसके बारे में बताया था, लेकिन आज हम बात करेंगे जो ओप्पो का A54 Mobile है कि उसमें आप जो है कि बिना किसी एप्लीकेशन की मदद से आसानी से आप जो है कि Screen_Lock लगा सकते हो या फिर चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है कि किसी भी ऐप को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। हम आपको जो आपकी मोबाइल सेटिंग है उसी में ये सब प्रोसेस आपको कर कर दिखाएंगे। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कोई भी सवाल है हमें कमेंट कर कर बताएं। तो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने जो मोबाइल फ़ोन है उसकी स्क्रीन पर। तो सबसे पहले हमें अपनी जो मोबाइल सेटिंग है उस पर जो है कि क्लिक कर देना है। यहाँ मेरी मोबाइल सेटिंग है एंड मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ। एंड दोस्तों जैसे ही मैं क्लिक करूँगा मेरे को थोड़ी से यहाँ पर नीचे आ जाना है। एंड आने के बाद फ्रेंड यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स के नाम से आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, जो है कि काफ़ी ज़्यादा फ़ोनों में जो सिक्योरिटी या फिर इस टाइप के जो है कि नेम से मिल जाता है, लेकिन इसमें कुछ डिफरेंस है फ्रेंड। इसमें पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक के नाम से है एंड सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का जो है कि इंटरफेस सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ है फ्रेंड पासवर्ड एंड यहाँ है बायोमेट्रिक। सबसे पहले हम जो पासवर्ड है उसको यहाँ पर सेट कर कर दिखाएंगे एंड यहाँ है सेट लॉक स्क्रीन पासवर्ड, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ इंपॉर्टेंस जो नोटिस है वो यहाँ हमें शो होने लगा है एंड मैं सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। एंड जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ फ्रेंड जो इंटर न्यू पासवर्ड, यानी कि मेरे को इंटर करने के लिए बोल रहा है जो न्यू पासवर्ड है उसको। एंड दोस्तों मैं यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। यहाँ ये 6 डिजिट का है फ्रेंड एंड मैं सिंपली यहाँ पर जो है कि री इंटर कर देता हूँ। एंड मैं यहाँ पर इसको इंटर करने के बाद यहाँ सिंपली मैं यूज पर क्लिक कर देता हूँ। वेरीफाई न्यू जो है कि पासवर्ड, फिर से मैं इसी को यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। एंड इंटर करने के बाद फ्रेंड आप देख सकते हो जो हमारी यानी कि जो पासवर्ड है वो सिंपली यहाँ पर जो यानी कि सेव हो चुका है। एंड फ्रेंड आप यहाँ से इसको जो है कि टर्न ऑफ कर सकते हो एंड या इसको फ्रेंड आप मॉडिफाई कर कर जो है कि न्यू सेट कर सकते हो।
तो दोस्तों ये थी यानी कि पासवर्ड एंड इसके नीचे फ्रेंड है यहाँ पर यानी कि ऐड फिंगरप्रिंट एंड मैं आपको जो है कि फ्रेंड फिंगरप्रिंट ऐड कर कर दिखा देता हूँ। एंड सबसे पहले आपको जो आपने यानी कि जो Screen_Lock पासवर्ड यानी कि पासवर्ड इंटर किया था, सेट किया था, सिंपली आपको उसको यहाँ पर टाइप करना है। एंड मैं यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है उसको टाइप कर देता हूँ। एंड दोस्तों टाइप करने के बाद हमारे सामने कुछ इस टाइप का जो है इंटरफेस ओपन हो जाएगा। एंड दोस्तों इंटर करने के बाद यहाँ है place your finger on sensor. ये फ्रेंड हमें इंस्ट्रक्शन बता रहा है एंड हमें इस टाइप से पकड़कर जो है कि यहाँ साइड में जो फिंगरप्रिंट है उस पर जो है कि क्लिक करना है। एंड दोस्तों मैं इसी टाइप से जो है कि सेम सिचुएशन में मैं करता हूँ। एंड मैं सिंपली जो मेरा फिंगर है फ्रेंड मैं सिंपली उसको यहाँ पर लगा देता हूँ। एंड यहाँ फ्रेंड जो इसका टाइम आउट हो चुका है एंड मैं सिंपली इसी पर फिर से क्लिक कर देता हूँ। एंड यहाँ अपना पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ फ्रेंड जो ये यानी कि फिंगरप्रिंट का जो यहाँ पर सेंसर है एंड मैं सिंपली उसी पर क्लिक करता हूँ बार बार। एंड आपको फ्रेंड बार बार इस पर जो है कि टैप करना है। एंड टैप करने के बाद आप देख सकते हो जो हमारा फिंगरप्रिंट है वो सिंपली यहाँ पर डन हो चुका है। यहाँ फ्रेंड आप अनदर यानी कि फिंगरप्रिंट भी ऐड कर सकते हो। एंड दोस्तों जो आपका यानी कि फिंगरप्रिंट था वो यहाँ पर सिंपली ऐड हो चुका है। एंड आपको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो, जो लाल यानी कि बॉक्स का वो है सिंबल, आप इससे यहाँ से जो फिंगरप्रिंट ऐड किया था उसको आप डिलीट भी कर सकते हो। एंड या फिर आप अनदर जो फिंगरप्रिंट है उसको भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। एंड दोस्तों अब आ जाता हूँ मैं बैक। एंड बैक आने के बाद एक और ऑप्शन है हमारे सामने, वो है यहाँ पर ऐड फेस का। मैं सिंपली सेम सिचुएशन में हमें जो है कि अपना पासवर्ड है उसको इंटर करना है। एंड इंटर करने के बाद फ्रेंड यहाँ हमें जो कंटिन्यू है उस पर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो जो हमारा फेस लॉक था वो सिंपली यहाँ पर इंटर हो चुका है। एंड आप इसको यहाँ से डिलीट करना चाहते हो तो डिलीट भी कर सकते हो। एंड यूज़ फॉर आप जो है कि इसको, तो दोस्तों हमने अपना जो फेस है उसको ऐड कर दिया है। एंड आप इसको जो है कि जो Screen_Lock है या फिर ऐप लॉक है या सेफ्टी प्राइवेट है उस पर आप जो है कि इसको यूज कर सकते हो। एंड दोस्तों यदि आप चाहते हो जो आपका यानी कि स्वाइप अप अनलॉक है उसको सेट करना चाहते हो एंड नीचे इसके ऑप्शन है, आप उसको भी जो है कि यहाँ से ऑन कर सकते हो। तो दोस्तों तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बता दिया है कि किस टाइप से आप जो है कि Oppo_A54 Mobile में आसानी से आप जो है कि यानी कि Screen_Lock ऐड कर सकते हो या फिर फिंगरप्रिंट या फेस लॉक आप इजीली जो है कि इस पर ऐड कर सकते हो एंड लगा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye, thank you so much.